ओम शांति। स्वागत है आप सभी प्यारी प्यारी भोली भोली मीठी मीठी माताओं का, जिनका स्वयं भगवान गायन करते हैं, नमन करते हैं, VANDE MATRAM कहते हैं। भारत यद्यपि पुल्लिंग शब्द है, लेकिन फिर भी भारत को माता कहा जाता है और Baba हमेशा भारत माताओं की जय कहते हैं। माताओं को देखकर बेहद प्रसन्न होते हैं। आप सभी राम की सच्ची सच्ची सीताएँ हैं, गोपी वल्लभ की गोपिकाएँ हैं और सचमुच Shiv की सच्ची सच्ची पार्वतियाँ हैं। मम्मा का सुंदर गीत आप सुन रहे थे। हमारी प्यारी मम्मा ने सबको आदर्श बनकर पालना दी, सबको एक ऐसा राह दिखाया जिस पर चलकर सभी महान और श्रेष्ठ बने और मातृशक्ति को भी आप समान बनने की प्रेरणा प्रदान की। उस पथ पर ही आप सभी माताएँ अग्रसर हैं। इसीलिए माँ का इतना गायन और पूजन आज तक संसार में है। संसार में भी लोग कहते हैं कि प्रतिमा में भगवान हो या ना हो, लेकिन प्रतिमा में भगवान ज़रूर होते हैं। इतनी महिमा है। और ये भी कहते हैं कि मदर से यदि एम हटा दिया जाए तो सब अदर हो जाता है। भगवान से जब कहा गया कि भगवान आप कहाँ हैं, कैसे मिलेंगे, तो भगवान ने कहा मैं हर जगह तो नहीं हो सकता, लेकिन हाँ मैं माँ की रचना कर रहा हूँ जो हर जगह होगी, जिसमें तुम्हें मेरा प्रतिरूप दिखाई देगा। ऐसी मातृशक्ति आज देश के और विदेशों से भी हमारे बीच जुड़ी हुई हैं। इस सत्र में आप सभी का बहुत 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 दिल से अभिनंदन है, स्वागत है। आप सबने अपने प्रश्न प्रेषित किए हैं, उन्हें हम अवश्य भ्राता जी के सम्मुख रखेंगे, लेकिन पहले हम आदरणीय भ्राता जी का स्वागत कर, करते हुए उनसे सुनना चाहेंगे कि आज के इस विशेष सत्र में मातृशक्ति के लिए उनके मन में क्या उद्गार हैं। और सचमुच ड्रामानुसार जून का मास चल रहा है, प्यारी मम्मा की स्मृति हम सबके स्मृति पटल पर बार-बार आ रही हैं, तो मम्मा की भी कुछ यादगार लम्हे और साथ ही मातृशक्ति के लिए आपके शुभ उद्बोधन हम सुनेंगे। पश्चात आपके प्रश्नों को भ्राता जी से पूछेंगे। भ्राता जी।
ओम शांति। सभी मातृशक्ति हमारा नमन स्वीकार करें। मैं दिल से आप सभी का सम्मान करता हूँ, क्योंकि माताएँ बच्चों की प्रथम गुरु होती हैं और जैसे बच्चों का निर्माण आप कर देंगी वैसा ही देश का निर्माण होगा, संसार का निर्माण होगा। तो इस एक तरह से जैसे भगवान सृष्टि का बीज है, सृष्टि के उत्थान का कार्य आप सबका है। घर घर को देवालय बनाना है, मंदिर बनाना है, पिछले 40 सालों से, 50 सालों से हमारे देश में, भारत में भी नारी एजुकेशन बहुत बढ़ी, जिसका बहुत अभाव था अंग्रेजों के काल में, और देशों में तो बढ़ी हुई थी ही। इससे वो टैलेंटेड हुई, बहुत सारे स्किल्स उनके अंदर जागृत हुए, जॉब्स में वो चली गई, देश की प्रगति में बहुत बड़ी भूमिका आप सबने निभाई। परंतु एक चीज़ जो मैं आप सबको कहना चाहूँगा कि इससे आपका जीवन थोड़ा सा फास्ट हो गया, तीव्र गति से चलने लगा, तो माताएं जो बच्चों की पालना करती थी उसमें थोड़ी कमी आ गई। खुद के भी थकान, टेंशन, चिंताएं, इन सब का असर परिवार पर आने लगा। अब ईश्वरीय ज्ञान आप सबको मिला है। मैं इसलिए भी आप सबका सम्मान करता हूं कि आप सभी ने इस धरा पर आए हुए भगवान को पहचान कर उसकी आज्ञाओं का पालन किया है और उसके महान कार्यों में सहयोगी बन गए हैं। हम जानते हैं बाबा का ये यज्ञ प्रारंभ से ही माताओं के द्वारा ज़्यादा चलाया गया है। माताएं बहुत मददगार रहती हैं, डेडिकेटेड रहती हैं ईश्वरीय कार्य के लिए। इसलिए बाबा माताओं को प्यार भी बहुत देते हैं, सम्मान भी बहुत देते हैं और मदद भी बहुत करते हैं। केवल प्यार और सम्मान ही नहीं, आपकी सुनता है Shiv बाबा, आपको मदद करता है, आपकी समस्याओं का समाधान देता है। बस मैं ये कहूँगा, अपने जीवन को सरलता से भरें। आपकी फास्ट लाइफ हो गई है, जो माताएं जॉब में हैं, घर का काम करना, नौकरी करना, बच्चों की पालना करना, इस सब में शरीर भी थकता है, मन भी थकता है। लेकिन अगर आप अपनी दिनचर्या को, अपने कार्यों को एंजॉय करना सीख लें, उसका आनंद लेना, खेल की तरह काम करना, उसको बोझ न बनने दें, जिम्मेदारियों को तनाव में न बदलने दें, बहुत सरलतापूर्वक बाबा हमारे साथ है। छोटी सी बात है, बहुत छोटी है, भगवान का साथ हमारे साथ है तो बहुत कुछ सरल हो जाएगा। आज एक बहन का फोन आया, लग रहा था वो भी छोटी आयु की माता ही है, हिमाचल से। कहने लगी बहुत इच्छा होती है, पंजाबी में बोल रही थी, बहुत इच्छा होती है बाबा के साथ रहूं, सदा उसकी याद में रहूं, पर मैं भूल जाती हूँ, क्या करूं, कैसे करूं, मुझे कोई तीन संकल्प दे दो जिससे मेरा योग बराबर लगा रहे। मैंने कहा, पहले तो मैंने उसको हंसा, मैं तो तुम, तुम तो ऐसे कह रहे जैसे कोई कहे मुझे भूख तो बहुत लग रही है पर खाऊं कैसे, खाना भी है।
तो खाना तो खुद पड़ेगा, साधनाएं खुद करनी पड़ेगी। मैंने उन्हें फिर तीन संकल्प बता दिए, सिंपल सिंपल, कि सारा दिन ये याद रखना, मैं इस घर की इस देवी हूँ और बाबा मेरे साथ है। दूसरा संकल्प बता दिया, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, शिव शक्ति हूँ और बाबा की शक्तियाँ मुझ में समा रही हैं। तीसरा संकल्प बता दिया कि मैं पवित्रता की देवी हूँ और बाबा की पवित्र किरणें मुझ में आ रही हैं। ये तीन संकल्प याद करते रहना, योग अच्छा हो जाएगा। तो जीवन में सरलता बड़ा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। लोग सरल नहीं रह पाते और इस कारण छोटी छोटी जिम्मेदारियां उनको तनाव दे रही हैं, परेशानी पैदा कर रही हैं, छोटी छोटी बातें चिंतित कर रही हैं। वो अपने जीवन में खुशी, शांति, सुकून इस सब से थोड़े दूर होते जाते हैं। तो मैं आप सभी को कहूँगा, अपने अपने घरों में सुख, शांति, प्रेम और सरलता, बहुत हल्केपन का माहौल बनाओ। माताओं की जिम्मेदारी है, भले ही भाई भी आपके साथ हैं, आपके पति हैं, सास ससुर होंगे, लेकिन अपने संबंधों को मधुर बनाकर घर के माहौल को खुशनुमा बनाएं। अगर घर के माहौल में दबाव रहता है, प्रेशर रहता है, तो नुकसान ही नुकसान है, बीमारियां बढ़ती हैं, बच्चों की बुद्धि का विकास भी नहीं होता। उनको भी बहुत अच्छी जो आंतरिक खुशी होनी चाहिए, प्यार मिलना चाहिए, प्यार की पालना हो उनकी, वो भी नहीं हो पाती। इसलिए माताएं सवेरे उठें, अच्छे संकल्प करें, अपने घर में बहुत अच्छा वातावरण बनाएं, अभ्यास रखें, मान लें, स्वीकार कर लें, मैं इस घर में एक महान आत्मा हूँ, मैं इस घर की इस देवी हूँ, ये घर मेरा मंदिर है और मुझे ही सबका उद्धार करना है। लोग मुझे क्या कहते हैं, सास क्या बोलती है, ससुर क्या बोलता है, पति का व्यवहार कैसा है, ये सोचेंगे तो आप उनके प्रभाव से प्रभावित रह के अपनी स्थिति में ढिलाई ले आएंगे। लेकिन आप ये संकल्प करें, मेरा ये महान कर्तव्य है कि मुझे इस घर की घर को मंदिर बना देना है, मुझे इस घर को समस्याओं से, विघ्नों से मुक्त कर देना है, ये मेरी बड़ी जिम्मेदारी है। एक एक मात्र शक्ति यदि अपने घर को निर्विघ्न, समस्याओं से मुक्त बनाए तो हमारे देश की थ्री फोर्थ समस्याएं समाप्त हो जाएं। और कोर्ट केसेस जो भरे पड़े हैं करोड़ों में, शायद चार करोड़ तक पहुंच गए होंगे, फाइलें दबी हुई हैं, उन सबसे मुक्ति हो जाए, हमारे जजेस भी रिलैक्स हों, सारा हमारा सिस्टम सुख शांति और प्रेम से भर जाए। नहीं तो कोर्ट केसेज प्रेम को नष्ट करते जा रहे हैं, ये मानवता के शत्रु बनते जा रहे हैं, ये घृणा भाव और नफरत भाव पैदा करते जा रहे हैं। तो मातृ शक्ति इनको समाप्त करने में बड़ी अहम भूमिका निभा सकती है। आप चाहें घर में शांति पैदा कर सकती हो, आप में संतोष पैदा करने की क्षमता है, तो अपनी शक्तियों को पहचानेंगे। बहुत अच्छा पुरुषार्थ करना है। कोरोना ने भी सबको जगा दिया है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बाबा आपकी छत्र छाया है, इसने जगा दिया है और सभी को श्रेष्ठ पुरुषार्थ के लिए बहुत ज़्यादा प्रेरित कर दिया है। पर मैं ये देखता आ रहा हूँ कि जिन्होंने लंबा समय पुरुषार्थ नहीं किया, व्यर्थ में समय व्यतीत किया, तेरी मेरी पर चिंतन में लगे रहे, अब समय ऐसा आ गया है तो उनका पुरुषार्थ नहीं हो रहा है। और जिन्होंने जीवन में बहुत ध्यान दिया है, जो बाबा ने कहा उसको थोड़ा भी किया है, अब वो बहुत अच्छे अनुभव कर रहे हैं, बाबा की मदद के पात्र बन गए हैं और एक अच्छी लहर वो माताएं बहनें भी फैला रही हैं। तो चाहे आज आप कन्याएं सुन रही हैं, हमें छोटी आयु की माताएं सुन रही हैं या बड़ी, मैं एक बात और कहूँगा, फिर आपके प्रश्न लेंगे क्योंकि प्रश्नों में बहुत सारी बातें आ जाएंगी। हमें ये सोचना है कि पहले मुझे स्वयं को बदलना है और परिवर्तन करने की शक्ति मेरे पास है। ये नहीं हम सोचते ही रहे मुझे अपने को बदलना है, बदल नहीं पा रहे हैं तो निराश होते जा रहे हैं, हमने छोड़ ही दिया है, ये नहीं। बदलने की शक्ति, परिवर्तन शक्ति हमारे अंदर समाई हुई है। हम केवल उसे जागृत करें और अपने को बदलने का दृढ़ संकल्प करें, उसके साथ थोड़ा योग भी कर दें, तो चाहे कोई संस्कार बदलने की बात हो, चाहे किसी सूक्ष्म या स्थूल विकार को छोड़ने की बात हो, चाहे अपने संबंधों में मधुरस घोलने की बात हो, बहुत ही अच्छे अनुभव होंगे। कभी कभी मुझे हंसी आती है जब बहनें बात करती है ना, बड़ी आयु वालों की बात नहीं कर रहा, छोटी आयु की माताएं। मैं उनसे पूछता हूँ, मुझे लगता है तुम बोलती बहुत ज़्यादा हो। उनके फ़ोन पे बात करने से समझ में आता है, क्योंकि मेरी नहीं सुनती, अपनी सुनाती रहती है। तो कहा मैं तो बहुत बोलती हूँ और मेरे बोलने से सब लोग बहुत तंग भी हैं, लेकिन मेरे से चुप रहा नहीं जाता। तो देखो उसको ये पता है कि मेरे बोलने से सब तंग हैं। कई माताएं तो बेचारी साफ साफ बताती हैं कि भाई मेरे बोल बड़े कड़वे हैं, मुझे समझ में आता है कि मैं जो बोलती हूँ वो अच्छा नहीं है, मुझे नहीं बोलना चाहिए, पर मैं बोल लेती हूँ। ये परवशता, ये अधीनता स्वराज्य अधिकारी आत्माओं को शोभा नहीं देती। ये अधीनता भगवान के उन बच्चों को भी शोभा नहीं देती जिनको उसने टाइटल दिया है कि तुम शिव शक्ति हो। तुम्हें देखकर तो दूसरे भी बदल जाते हैं, तुम्हारी मूर्तियों के दर्शन करके तो पापी भी बदल जाते हैं, अत्याचारी भी नम्र हो जाते हैं, तुम्हारे आगे नतमस्तक हो जाते हैं। तो तुम्हारे अंदर स्वयं को बदलने की शक्ति है, उसका उपयोग करेंगे और Baba का नाम रोशन करेंगे। अब समय आ गया है योग की शक्तियों को बढ़ाने का। अब समय आ गया है जिसके लिए Baba कहते थे कि तुम्हें संसार को सकाश देनी होगी। इस संसार में दुखों के पहाड़ गिरेंगे, भय का माहौल बन जाएगा। तुम्हें संसार को विघ्नों से मुक्त करना होगा, दुखों से मुक्त करना होगा और निर्भय भी बनाना होगा। तो बड़े बड़े कार्य, महान कार्य हमारा इंतजार कर रहे हैं। ये वो समय आ गया है जिसके लिए Baba कहते थे, बच्चे समय तुम्हारा इंतजार कर रहा है, तुम किसकी इंतजार कर रहे हो? ये काम पूरा हो जाए फिर पुरुषार्थ करेंगे, बच्चे की शादी कर लें फिर पुरुषार्थ करेंगे, ये बीमारी ठीक हो जाए फिर पुरुषार्थ करेंगे, ये छोटी सी बाधा आ गई इससे निमट लें फिर पुरुषार्थ करेंगे। कभी नहीं होगा। जो आज नहीं कर सकते वो कल भी नहीं कर पाएंगे, ये हम देखते आ रहे हैं। तो वो समय आ गया है जिसके लिए Baba कहते थे समय तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अब हम उस समय में प्रवेश करते जा रहे हैं। हमें अपने वो महान कार्य करने होंगे जिनके लिए Baba ने हमारी पालना की है, जिनके लिए उसने रात रात जाग कर हमें वरदान दिए हैं। भगवान ने संपूर्ण ज्ञान दिया, उसकी पालना में हम और आप सब पले हैं। अब वो चाहता है मेरी पालना का रिटर्न दो, जैसे मैंने तुम्हारी पालना की। अब माताओं में तो पालना के संस्कार होते ही हैं, तो जैसे मैंने तुम्हारी पालना की वैसे तुम भी संसार की पालना करो। तो इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपके, अब हम आपके क्वेश्चंस लेंगे और क्वेश्चंस के माध्यम से और जो बातें हमें आपसे करनी हैं वो करेंगे। हाँ रुपेश भाई,
बहुत ही उमंग और उत्साह से सभी ने भ्राता जी भारत के कोने कोनों कोने से प्रश्न भेजे हैं, विदेशों से भी प्रश्न हमारे पास आए हुए हैं और लक्ष्य तो यही रखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों, क्योंकि सबने यही अपनी तरफ से रिक्वेस्ट की है कि मेरा प्रश्न ज़रूर शामिल कर लीजिएगा, लेकिन मुझे लगता है 50-60 से भी ज़्यादा प्रश्न हो गए हैं। तो भ्राता जी मैं प्रश्न की ओर सीधे चलता हूँ। जिस उमंग उत्साह की आपने बात कही है वैसा ही उमंग उत्साह इनमें दिखाई देता है। ये कहती हैं कि मैं दिवाली तक फरिश्ता बनना चाहती हूँ एवं बिंदु रूप बाबा को मैं अपनी बुद्धि से पकड़ करके रखना चाहती हूँ, लेकिन वो बार-बार खिसक जाते हैं। कैसे सहज रूप से ये हो सकता है? दो प्रश्न साथ-साथ मिले।
दिवाली को तो बहुत थोड़ा समय रह गया, मैं समझता हूँ पाँच मास बस, अक्टूबर में हो जाती है लगभग।
जी।
मंजिल लंबी है, आपका लक्ष्य बहुत ऊंचा है, मैं आपको निराश नहीं करना चाहूँगा। प्योरिटी में आपको बहुत स्ट्रांग हो जाना चाहिए। सर्व बंधन मोह माया से अपने को छुड़ा लो, जो कर्मेंद्रियों के रस हैं उससे भी बाहर निकल जाओ। और यही मार्ग है कि Shiv Baba को बुद्धि से पकड़ के रखें तो उसकी एनर्जी हम में आती रहेगी। इसके लिए बुद्धि का नेत्र बहुत स्वच्छ होना जरूरी है, क्योंकि पकड़ेंगे नेत्र से, विजुअलाइज करेंगे उसे, तो बस परहेज कर दो कि व्यर्थ की बातों से, तेरे मेरे से, परचिंतन से मेरा कोई नाता नहीं। और कर्म करते हुए आठ घंटे योग का रोज अभ्यास करो।
जी, मैं लास्ट सो फास्ट जाना चाहती हूँ, लंबे समय का पुरुषार्थ बहुत कम समय में करना चाहती हूँ, इसकी क्या विधि हो?
इसकी विधि भी यही है जो पहले प्रश्न का उत्तर में दिया। अपने को चुस्त करें, ढीले नहीं, अपना तीन तीन मास का प्लान बनाएं बहुत सुंदर। योग अभ्यास आठ घंटे रोज हो जाए। मैं एक ही बार कह रहा हूँ, अभी बार बार नहीं कहूँगा। आठ घंटे बैठ कर नहीं, कर्म में श्रेष्ठ स्मृति स्वरूप रहना योग है। प्योरिटी बहुत सुंदर होनी चाहिए। संपूर्ण जो इम्प्योरिटी है उसके जो बाल बच्चे उन पर भी विजय हो जाए तो निश्चित रूप से लास्ट सुफास्ट जाएंगी और विजयमाला में नंबर ले सकेंगे।
बहुत सुंदर। स्वदर्शन चक्र और पांच स्वरूप के अभ्यास में क्या अंतर है? हम अपने 84 जन्मों को तो नहीं जानते हैं, तो फिर ये स्वदर्शन चक्र कैसे घुमाएं?
नहीं, दोनों एक ही चीज हैं। बाबा ने स्वदर्शन चक्र को सिंप्लीफाई कर दिया है, सरल कर दिया है कि पांच स्वरूपों का अभ्यास करो। और आप ऐसा देखा करें, मैं आत्मा पहले जन्म में थी, पहले शरीर में, फिर दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, पचासवें में, साठवें में, चौरासीवें में, अब भगवान के साथ हूँ, अभी वापस जाना है। आपने ये गलत कहा कि हम अपने चौरासी जन्मों को जान नहीं जानते, आप जानती हो, वो आपकी बुद्धि में भी प्रिंट हैं। जैसे जैसे आप अभ्यास करेंगे वो क्लियर होते जाएंगे।
मुझे इतनी शक्ति जमा करनी है कि विनाश के समय बाबा मुझे यूज़ कर सकें। तो इस थोड़े से समय में आठों शक्तियों को जगाने के लिए कौन सी प्रैक्टिस करनी चाहिए?
मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ, इसकी धुन लगा दें। ये लिखने की बात नहीं, ये रटने की बात नहीं। आप फील करेंगे, स्वीकार करेंगे, मैं ईश्वरीय शक्तियों से संपन्न हूँ। बाबा ने अपना हाथ मेरे सिर पर रखकर मुझे आठों शक्तियाँ दे दी हैं। पहले तो ये स्वीकार करेंगे और फिर सर्वशक्तिमान की शक्तियाँ मुझमें समा रही हैं। इसका अभ्यास सारे दिन में चलते फिरते कर्म करते ज़्यादा समय करेंगे।
जी। असम से रुचिरा बहन ने भेजा ये प्रश्न भ्राता जी। ये कहती हैं कि मन एकाग्र नहीं होता, बहुत अभ्यास कर रही हूँ कि मैं स्वराज्य अधिकारी हूँ, मन बुद्धि की मालिक हूँ, डायरेक्शन भी देती हूँ, लेकिन मन एकदम शांत हो जाए, एकाग्र हो जाए, ऐसा नहीं होता।
वैसे तो यूट्यूब पर इसकी क्लास मिल जाएगी आपको एक दो, अभी अभी हमने रिकॉर्ड की है, मेरे नाम से सर्च करेंगी तो बहुत मिल जाएगा।
जी।
लेकिन व्यर्थ से मुक्त हो जाएं, लैपटॉप मोबाइल से परहेज कर लें पूरा कुछ समय के लिए। व्यर्थ चिंतन तेरा मेरा, दूसरों को देखना, दैहिक दृष्टि इम्पोर्टेंट बात है।
हम्म।
आत्मिक दृष्टि रखेंगे तो एकाग्रता बहुत अच्छी होगी। जो आप अभ्यास कर रही है बहुत अच्छा, लेकिन और भी पाँच सात स्वमान ले लें, उसका सारा दिन अभ्यास करें। सवेरे का महत्व बहुत ज़्यादा है इसमें। अमृत वेला उठकर अच्छे संकल्प क्रिएट करें, वह यूट्यूब में आपको बहुत मिलेगा। हम क्लासेज में बहुत माल देते हैं, अब उसे रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है।
जी जी, उसे वो सुन लें। तो यूट्यूब में जो भी क्लासेस आती हैं उन्हें सुनने से ये सारे जो प्रश्न हैं उनका समाधान भी उनको विस्तार से वहाँ प्राप्त हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
भ्राता जी, अगला प्रश्न है, ये कहते हैं मनसा सेवा कौन कर सकते हैं? क्या जिनका योग अच्छा है केवल वही या कोई भी?
पहली बात तो ये कि जिनका योग अच्छा वो तो पहली आवश्यकता है, उसके बिना तो हमारे मन के वाइब्रेशंस दूर तक जाएंगे नहीं।
हम्म,
दूसरा, जिनका चित्त सर्वात्माओं के लिए प्रेम और शुभ भावनाओं से भरा हुआ है, वे जो अच्छे स्वमान में स्थित रहते हैं वे भी। अगर तीनों साथ साथ हैं तो आपके वाइब्रेशन सारे संसार तक प्रभाव डालेंगे।
हम्म। मोह की बात माताओं के साथ बहुत आती है, इसलिए अगला प्रश्न यही है कि नष्टो मोहा संपूर्ण रूप से कैसे हम बने, इसके लिए क्या विशेष अभ्यास हो?
पहली बात तो ये कि बनना चाहते हों और पता हो मोह कहाँ काम कर रहा है।
जी।
बहुत सारी माताएं कहेंगी तो जरूर हमें नष्टो मोह बनना है, लेकिन उनका मोह बढ़ता जाता है। पहले पति से था, फिर बच्चों से हो गया, फिर बच्चों के बच्चों से, तो उनका विस्तार तो बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन अगर आत्मिक दृष्टि का अभ्यास करेंगे तो ये मोह प्यार में बदल जाएगा। तो आत्मिक दृष्टि का अभ्यास, दूसरा है स्मृति स्वरूप होना, उस पर भी क्लासेज हैं यूट्यूब पर, आप सुन लें।
हम्म,
स्मृति स्वरूप होने से मोह नष्ट हो जाएगा। ये दोनों अभ्यास करेंगे, आत्मिक दृष्टि और स्मृति स्वरूप, और मोह को पहचान कर उसको विजय पाने की दृढ़ इच्छा हो, सच्ची इच्छा। इसमें दृढ़ के भी अलावा मैं शब्द यूज कर रहा हूँ सच्ची इच्छा, क्योंकि बहुत, मोह बहुत मीठा है, बड़ा स्वीट है, बड़ा सुख भी देता है।
हम्म, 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 जी। <laughs>
और माताएं सुख भी पाती हैं, सोचेंगे मोह छोड़ के तो जीवन सूखा हो जाएगा, सूखा नहीं होगा, आत्मिक प्रेम में बदल जाएगा।
जी, जी, जी। हमेशा इस चीज़ में एक द्वंद्व रहता है कि हमें उनका ध्यान भी रखना है, उन्हें पालना भी देनी है और उसके साथ-साथ डिटैच भी रहना है। तो इस बैलेंस को रखने में कई बार थोड़ा-सा ऊपर नीचे।
ध्यान भी देना है, पालना भी देनी, प्यार भी देना है, लेकिन मोह से डिटैच होना इसलिए सहज काम नहीं है।
जी, जी।
इसलिए अभ्यास चालू रखो, बच्चे को गोद में खिला रही हो, प्यार कर रही हो, ये आत्मा है, ये अभ्यास करते रहो।
जी, जी। ड्रामा के अनुसार जो आत्माएँ यज्ञ की शुरुआत में Baba से मिले हैं, सिर्फ वही आत्माएँ सतयुग के आदि में आएँगे क्या? हम जो लेट से ज्ञान में आए हैं, क्या हमारा उतना चांस नहीं है सतयुग के आदि में आने का?
भूल गई माताएँ कि Baba के यज्ञ में तो 400 ही आए थे और सतयुग के आदि की आबादी 9-10 लाख है, इसलिए आपको भी चांस है।
<laughs> जी। संकल्पों को दृढ़ कैसे बनाएँ, क्योंकि जो संकल्प हम दिनचर्या के लिए लेते हैं वो बीच-बीच में भूल जाते हैं।
हाँ, उनको रोज सवेरे उठकर रिवाइज करें और मास्टर सर्वशक्तिवान के अभ्यास के साथ संकल्प लें और इसको बार-बार करें, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि संकल्प एक बार दृढ़ कर लिया जाए और वो छूटेगा नहीं, वो छूटता है, लेकिन बार-बार रोज सवेरे उसको रिवाइज करना है।
जी।
हर एक हफ्ते में उसको फिर प्रतिज्ञा का रूप दिया करें।
हम्म, अमृत वेले उठने में काफ़ी देर हो जाती है तो बहुत ग्लानि होती है, उठते ही मन में नेगेटिविटी आ जाती है और हेल्थ इशू के कारण कई बार अमृत वेला मिस होता है, अमृत वेले करते हैं तो Murli मिस हो जाती है, तो फिर क्या किया जाए?
इसका भी डिटेल यूट्यूब में अभी हमने 2 क्लास करा दी है अमृत वेले पर, क्योंकि मैं 1 मिनट में उत्तर दूँगा तो आपको उतनी संतुष्टि तो नहीं होगी, आप सुन लें।
जी।
और इसके लिए टाइम पे सोना बहुत ज़रूरी, हेल्थ इशू भी होता है इसमें, किसी की तबीयत ही खराब हो, उन सब के उत्तर हमने उसमें दिए हुए हैं।
जी। वर्षा जी मुंबई से पूछ रहे हैं कि पुराने संस्कार व पुरानी दुख देने वाली बातों से पूर्ण रूप से मुक्त होने के लिए क्या किया जाए?
देखिए, पास्ट को भूला जा सकता है। मैं Baba का एक Mahavakya याद दिला दूं, बहुत पुराना, बहुतों ने नहीं सुना है वो। श्रेष्ठ स्मृतियों से ही पास्ट की स्मृतियां लुप्त होती हैं।
इसलिए जितना जितना जो बाबा श्रेष्ठ स्मृतियाँ हमें दिला रहे, स्मृति का अर्थ होता है याद जो दिला रहे, तुम कौन थे, तुम सतयुग में कैसे थे। मैं इसको यदि सरल शब्दों में कहूँ तो पांच स्वरूपों का अभ्यास बहुत करेंगे, Murli बहुत अच्छी तरह पढ़ेंगे और योग भी चाहिए तो पास्ट भूलता जाएगा और हमारे संस्कार भी जो दुखदाई हैं वो सुखदाई बन जाएंगे।
हम्म। जी। बाबा कहते हैं 8 घंटे योग का चार्ट रखो। हमारी दिनचर्या सुबह से ही बहुत बिजी रहती है, बैठकर 8 घंटे योग नहीं हो पाता। आपने वैसे उत्तर दिया है। कार्यस्थल पर ही बाबा को हम याद करते हैं, तो कैसे योग के चार्ट को मेंटेन करें?
हाँ, उसके लिए भिन्न भिन्न योग के अभ्यास रखो। भोजन बनाते ही अभ्यास करेंगे, नहाते धोते ही अभ्यास करेंगे, काम करते ये, खाते पीते ये, पानी पीते ये, ऑफिस जाएंगे तो ये, बाइक पे बैठेंगे तो ये, एक अपना प्लान बना लो। आठ घंटे बैठने की तो बात ही नहीं, मैं पहले ही कह चुका, संसार में कोई बैठ ही नहीं सकता।
जी।
एक कुमार ने अभी ट्राई की थी लॉकडाउन में आठ घंटा बैठने की, कमर लेके अब लेट ही गया है पता नहीं कितने साल के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग कहते हैं अभी तुम बैठ नहीं पाओगे। ये गलती कोई ना करे, मैं बहुत सिखाता हूँ, फिर भी कईयों की समझ में नहीं आता तो भुगतना पड़ता है फिर। इसलिए बैठने की बात नहीं, एक सुंदर प्लानिंग की बात है।
जी, और कर्म योग में ही इसे शामिल करने की बात है।
कर्म योगी ही आठ घंटे के योगी बन सकते हैं, बाकी के बस की ये बात नहीं है।
जी। मैं ज्ञान में 2012 में आई। ज्ञान, योग, धारणा इन तीनों सब्जेक्ट में तो अच्छे चल रहे हैं, लेकिन जो चौथा सब्जेक्ट सेवा है वो कम कर पाते हैं बंधनों के कारण। वैसे भी हम ज्ञान में देर से आए हैं, तो हम सेवा के सब्जेक्ट को कैसे कवर करें?
सेवा में थोड़ा बहुत धन भी आप लगाएं और अपने जीवन से आप सेवा करेंगे। अपने जीवन को आप ऐसा बना दें कि आपको देखकर बहुत लोग भगवान के समीप आ जाएं। आपको देखकर, आपके जीवन को देखकर लोग जीवन जीना सीख जाएं। ये सबसे बड़ी सेवा होगी।
बाबा कहते हैं कि अगर कोई भूल हो जाती है तो बाबा को सुना दो, लेकिन बाबा ये भी कहते हैं कि माफ़ी मिलेगी नहीं, तो फिर इसका अर्थ क्या हुआ?
<laughs> अभी बाबा कहता है सुना दो तो सुनाने की ताकत चाहिए। सर्जन को सुनाने से क्या होता है? दवाई मिलती है। आज एक Murli में बाबा कह रहे थे, बच्चे विचार तो करो, तुम्हारा सर्जन कौन बना है? स्वयं भगवान। तो सर्जन को सुनाएंगे तो उस बीमारी की दवा मिलेगी। माफ करके क्या करेंगे? माफ़ी की ज़रूरत ही नहीं। माफ़ कर दे तो भगवान के तो सब बच्चे हैं, वो सबको ही माफ़ करेगा। सभी सुनाते रहते हैं मंदिरों में जाके।
हम्म।
लेकिन अगर बाबा को सुनाएंगे तो बाबा की मदद बहुत मिलेगी, दवाई भी मिलेगी, मदद भी बहुत मिलेगी।
जी जी।
इसी बात को बहुत लोग नहीं समझते। और जब मैंने भी Murli में Mahavakya सुना तो मुझे भी लगा बहुतों के प्रश्न उठेंगे, फिर सुनाएं क्यों?
हम्म। हम्म, हम्म।
एक तो सुनाने से मन हल्का होगा, डीप रियलाइजेशन होगी, मेरे में गलती, हम उसको सुधारने का पुरुषार्थ करेंगे और Baba की प्यार भरी शुभ भावना भरी दृष्टि हमारी ओर आएगी, मदद मिलेगी।
जी। हम्म। जी, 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 ये बहुत बड़ी शक्ति की बात होगी कि Baba की नज़र हम पे पड़े।
बहुत बड़ी चीज है। हाँ,
जी, कुछ लोगों ने ये पूछा है भ्राता जी कि लॉक-, लॉकडाउन के कारण लौकिक घर में जो सेवाएं हैं वो हमारी बढ़ गई हैं, तो ये कर्म योगी बनने की जो कुछ युक्तियां हैं वो ज़रूर बताएं, क्योंकि बैलेंस अब नहीं हो रहा है। पहले तो शायद थोड़ी सी हल्की रहती होंगी, लेकिन अब सभी लोग घर में बैठे हुए हैं, ज़्यादा बिजी हैं।
वैसे तो आपको ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहिए कि सभी लोग कामकाज में मददगार बने। कई माताओं को आदत होती है सारा काम खुद ही करने की, बच्चों को भी सहयोगी बनाएं, पतियों को भी सहयोगी बनाएं। सहयोगी बनाना भी एक कला है और यूट्यूब पे हमने क्लास डाल दी है कर्मयोगी बनने की, दो, वो देख लें आप।
कुछ माताएं जो अकेली ज्ञान में चलती हैं, उनका प्रश्न है कि यदि हमारी पवित्रता में बार-बार विघ्न आता है तो हम क्या करें? ऐसे तो हम बाप समान बन ही नहीं पाएंगे।
बिल्कुल, ये तो बहुत बड़ी बाधा होती है, ये किसी भी आत्मा की बहुत बड़ी कमजोरी है और मोह की भी निशानी है। वो दूसरे साथी को खुश करना चाहती हैं, इसमें खुश भगवान को करना है ना, आप अपने श्रेष्ठ भाग्य का निर्माण करना, आपको थोड़ा स्ट्रिक्ट तो होना ही पड़ेगा, भले ही दूसरा व्यक्ति नाराज होगा। अभी अगर आपको महान बनना है तो कुछ त्याग तो करना पड़ेगा। सवेरे उठकर ध्यान से सुन लें, जो भी इस तरह के सवालों से, इस तरह की समस्याओं से पीड़ित हैं माताएं, बहुत हैं। एक ने प्रश्न किया है, मैं इनको शुक्रिया देना चाहता हूँ, पर ये प्रश्न लाखों माताओं का है। सवेरे उठ के संकल्प करें, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, पवित्रता की देवी हूँ और ये आत्मा पति मेरा पूर्ण सहयोगी है। पांच बार करेंगे इसी क्रम से। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, पवित्रता की देवी हूँ, ये मे-, ये आत्मा मेरी पूर्ण सहयोगी है। और भोजन बनाते हुए मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, ये लगातार याद करें। लेकिन आपकी दृढ़ता पर सारा खेल निर्भर करेगा और निर्मोही बनने पर।
जी भ्राता जी, अगला प्रश्न है, ये कहते हैं कि मेरे घर वाले मुझे Murli, योग आदि अलाउ नहीं करते। सुबह एक बार Murli पढ़ लेने के बाद यदि सारे दिन में मैं Baba को याद करने बैठूं तो युगल, बेटा, बहू सब नाराज़ होने लगते हैं। मैं कैसे उन्हें अपना सहयोगी बनाऊं?
यही प्रश्न आप करेंगे। एक तो उनकी नाराजगी से ज़्यादा आप परेशान ना हो, आपको अपनी स्थिति बनानी है तो कुछ सुनना पड़ेगा। लेकिन सवेरे उठ के यही संकल्प करो, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, ये सभी आत्माएं मेरे गुड फ्रेंड हैं, मैं इनके बंधनों से मुक्त हूँ। पांच बार।
और सहयोगी बनाना ये भी, जैसे मैंने कहा, एक कला है। सबको अपना मित्र बनाना ये भी एक कला है। आप भी ये अभ्यास किया करें, मैं इस घर की इस देवी हूँ, तो आप इस देवी बन जाएंगे, सब आपकी पूजा करेंगे।
लॉकडाउन के समय में परिवार वालों के साथ हिसाब किताब बहुत अधिक बढ़ गया है। पहले सब अलग-अलग रहते थे सारा दिन, तो उनके अंदर के विकारों का, इरिटेशन का पता नहीं चलता था, लेकिन अब तो जैसे मुझे भी बहुत गुस्सा आता है। सबके साथ रहना भी एक एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम को कैसे पार करें?
बिल्कुल, ये कोरोना ने ये परीक्षा बहुतों के सामने ला दी है।
जी।
मतलब मैं समझता हूँ से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो लोग हैं वो काफ़ी पीड़ित हुए हैं इससे, क्योंकि अब यही बात सब घर में रहने लगे, किसी को इरिटेशन होने लगा, किसी को गुस्सा, किसी की वासनाएं बढ़ने लगी, किसी की कामनाएं बढ़ने लगी।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन एक अगरबत्ती सारी बदबू को नष्ट कर सकती है। एक माता अपने श्रेष्ठ स्वमान में रहे, अपने को शांत करना सीख ले, बस ये मेहनत आप करेंगे जो आपको भी गुस्सा आने लगा, इससे तो खेल सारा बिगड़ जाएगा, ना आपकी स्थिति बन पाएगी, ना आपके घर घर में खुशी का माहौल होगा। इसलिए अपने क्रोध पर तो कंट्रोल रखना ही है और सबको दस मिनट शुभ भावनाएं और शांति प्रेम के वाइब्रेशंस दिया करो। मैंने विधि बताई है बहुत बार। एक किनारे पर बैठो घर में, संकल्प करो ये सब आत्माएं बहुत अच्छी हैं, देव कुल की महान आत्माएं हैं, ये भी भगवान के बच्चे हैं। इतना सोचने से ही आपके वाइब्रेशंस उनको जाएंगे, आपका चित्त भी शांत होगा, वो भी अच्छे रहेंगे।
बच्चों की चंचलता के कारण स्थिति खराब हो जाती है, ना चाहते हुए भी उन्हें डांटना पड़ता है, क्या करें?
नहीं, डांटो तो अवश्य, माँ डांटेगी नहीं तो बच्चे बिगड़ भी जाएंगे, लेकिन अपनी स्थिति को खराब करके डांटना ये गलत हो गया। इसलिए स्थिति को संभालते हुए, बच्चों को डांट दिया ये नहीं फिर परेशान रही एक घंटा, तो बाबा भी आपको डांटेगा कि ये क्या स्थिति बनाई है तुमने, तो फिर देख लो कैसा लगेगा आपको।
हम्म।
इसलिए आत्मिक दृष्टि बढ़ाएं, कई स्वमान के पॉइंट ले लें, उनको बढ़ाएं, सहज भाव से डांटो, डांटना आपकी एक ड्यूटी है बस, उसको अंदर न जाने दो। ऐसी स्थिति बना लो तो ठीक हो जाएगा।
जी। घर की छोटी बहू होने के कारण सभी मुझे कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, मैं सेवा भी एकाग्र होकर नहीं कर पाती हूँ, तो ऐसी परिस्थिति को मैं कैसे हैंडल करूँ?
सहज भाव से आपको जीवन जीना है। वो भले ही आपको छोटी बहू माने, पर आप अपने को पूर्वज मानना, मैं सबसे बड़ी हूँ, महान आत्मा हूँ।
इस देवी हूँ इस घर की। आप ये स्वमान करके तो देखो, मैं सब माताओं को कह रहा हूँ, तीन स्वमान ही आप ले लो। मैं एक महान आत्मा हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, इस घर की इष्ट देवी हूँ। देखो आपका सम्मान कितना बढ़ता है घर में, क्योंकि ये भगवान के Mahavakya है ना, जो स्वमान में रहेंगे सारा संसार उन्हें सम्मान देगा। बस अपने जो परिवार के लोग हैं ना, आत्मिक दृष्टि से देखना, ये सब आत्माएं हैं, ये बहुत अच्छी आत्माएं हैं, तो वो आप पे राज नहीं करेंगे, आपका उन पर राज हो जाएगा।
हम्म। जी।
और आप ज़्यादा अभ्यास करें, मैं स्वराज अधिकारी हूँ, ये योग की विधि, तो आपका प्रभाव दूसरों पर पड़ेगा और वो आपके सहयोगी बन जाएंगे, आपको काम भी ज़्यादा नहीं कराएंगे, सम्मान भी देंगे।
हम्म, हम्म। जी। मेरा 25 वर्षीय बेटा है, उसमें बहुत नेगेटिविटी है, हर बात में वहम करता है, सारा दिन पैसा पैसा करता रहता है, गुस्सा भी उसे बहुत आता है, उसके लिए क्या किया जाए? मुझे लगता है कि बच्चों के लिए बहुत सारी माताओं के प्रश्न हो सकते हैं इसी प्रकार के।
हाँ, हाँ। देखिए, बच्चों के लिए जो प्रश्न है, वह आयु 25 साल की हो गई, निगेटिविटी तो उसके अंदर इसलिए कि नेट पे निगेटिव साइट में बच्चे आजकल बहुत जा रहे हैं। बुरा संग भी बच्चों का बहुत है, कलयुग का प्रभाव भी बच्चों पर बहुत है, इसलिए बहुत बच्चों की ये मनोस्थिति थोड़ी विकृत हो ही गई है। माताओं का काम चिंता करना नहीं, माताओं का काम रोज आधा घंटा उन्हें योगदान देना है। और भोजन बनाते Baba का आह्वान, Baba की याद, मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, ये अभ्यास, अपने को बहुत अच्छे स्वमानों में रखना सारा दिन, तो आप अपनी स्पिरिचुअल स्थिति को जितना महान बनाएंगी, आपके बच्चों पर उतना ही अच्छा इफेक्ट होगा। अब आप ये ना सोचो ये बिगड़ गया है या इसका गिर रहा है सारा लेवल, आप ये सोचो मुझे ये सबको ठीक कर देना है।
हम्म। हम्म, अपने ऊपर जिम्मेवारी हम ले लें। जी। भ्राता जी, अगला प्रश्न है, मुझे नुमा शाम योग के समय बहुत नींद आती है और संभवतः कुछ लोगों का ऐसा भी प्रश्न हो कि हमें अमृत वेले बहुत नींद आती है, तो क्या किया जाए इनके लिए?
अमृत वेला भी नींद आती। वैसे नुमा शाम नींद आने वाला ये प्रश्न मेरे जीवन में पहली बार आया है, क्योंकि शाम को तो अधिकतर लोग चुस्त होके योग करते हैं।
जी, मैंने भी पहली बार सुना। <laughs> जी।
बहन, मैं आपको एक चीज कहूँगा, डोंट माइंड, पुण्य कर्म बहुत करो आप, क्योंकि कुछ बुरा खाता आपको परमात्मा सुख नहीं लेने देना चाहता। सवेरे उठकर 10 मिनट दो अनुलोम विलोम प्राणायाम में, ताकि आपके ब्रेन को ऑक्सीजन जाए। सारा दिन व्यर्थ से भी बचो। Baba के Mahavakya हैं, जो सारा दिन बाह्यमुखी रहते हैं, जब वो योग में बैठते हैं तो माया उनसे बदला लेती है। बाह्यमुखी रहे हो ना, अब तुम्हें योग नहीं करने दूंगी। इसलिए सारा दिन थोड़ा अंतर्मुखी हो जाओ।
एक दो तीन दिन करके देखो, बहुत कम बोलना, व्यर्थ से मुक्त रहना और अनुलोम विलोम प्राणायाम करना, तो शाम का समय आपका सवेरे से भी अच्छा जाएगा। और सवेरे जिनको नींद आती है वो भी यही अभ्यास करें।
जी। यदि कोई हमसे दिन भर लौकिक की बातें ही करते रहें, हम उनको इग्नोर नहीं कर सकते, तो ऐसे में हम अपनी दिनचर्या को कैसे सेट करें?
अलौकिक स्थिति में स्थित हो जाओ सवेरे से ही और बहुत अच्छे संकल्प करो। मैं सबकॉन्शियस माइंड के बहुत सारे प्रयोग सिखाता हूँ, आप इसमें भी कर लो। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, उठते ही मैं एक महान आत्मा हूँ और ये जो व्यक्ति है जो मेरे से बात करता है, आज वो बहुत समय शांत रहेगा, आज वो मुझे मेरी स्थिति में सहयोग देगा, वो भी बहुत अच्छी आत्मा है, मेरा गुड फ्रेंड है। सवेरे उठकर पांच बार ये संकल्प कर लो तो निश्चित रूप से उसमें भी परिवर्तन आ जाएगा।
जी।
लेकिन मैं इसमें एक बात और कहूँ कि कुछ माताएं डरती ज़्यादा हैं, दबाव में ज़्यादा रहती हैं। मान लो उनका पति ही या उनका ससुर उनसे सारा दिन ये बात कर रहा है तो उनको कहना नहीं आता, वो दबाव फील करती हैं।
हम्म। हम्म। जी, जी।
लेकिन अगर वो बहुत प्यार से, सम्मान से कुछ अच्छी बात कहना सीख लें तो आधी समस्या उनकी खत्म हो जाएगी।
जी, जी। कई बार हमारी संस्कृति ऐसी है कि हम अपने बड़ों के सामने मुंह नहीं खोलते, तो ये वाली बात भी मुझे लगता है कि कई बार हो जाती होती है।
हाँ हाँ, ये कईयों में होती है, कईयों में डर होता है, कईयों में इन्फीरियरिटी होती है।
जी।
और आजकल तो पूरी कल्चर बदल गई है, छोटे बड़ों से दिल खोल के लड़ते हैं, सम्मान तो बहुत पीछे छूट गया है।
हम्म। जी।
इसलिए मैं ये नहीं कहता लड़ो, मैं ये नहीं कहता ये भी ना हो कोई फालतू बात मेरे से ना करो, बहुत प्यार से अपनी अच्छी बात कि बस ये बहुत हो गया, अभी हमने समझ लिया, अब हम कुछ और अच्छी बात करेंगे, ऐसा कहेंगे तो बात खत्म हो जाएगी।
हम्म। हम्म। जी। जी, जी। बिल्कुल, सब्जेक्ट को चेंज भी किया जा सकता है कभी कुछ अच्छी बातों से।
हाँ बिल्कुल।
प्रथा जी, अगला प्रश्न है, ये कहते हैं कि मेरे घर में गीता पाठशाला थी, बहुत अच्छी सेवा थी, लेकिन शायद किसी ने, देवरानी ये कह रही हैं कि कुछ जादू टोना उन्होंने करवाया जिससे कि गीता पाठशाला बंद हो गई। अब मेरा योग भी बिल्कुल नहीं लगता, मैं बेचैन भी रहती हूँ, इस अंतिम समय में अब मैं क्या करूँ?
<laughs> चलो गीता पाठशाला का तो छोड़ो, अपनी स्थिति तो खराब नहीं करनी, क्योंकि आजकल ये काम भी कर रही हैं माताएं ही, किसी की देरानी किसी की जेठानी, उन्हें लगता है ये क्या यहाँ धंधा खोल दिया इन्होंने, हमारी प्राइवेसी में डिस्टर्बेंस हो गया।
जी।
और कई बातें माताओं की होती हैं। एक तो जो घर का मेन गेट है उसके बाहर Shiv Baba का बड़ा कास्केट जला दो, उस लाइट से ब्लैक मैजिक का असर खत्म हो जाएगा। घर में रोज पानी चार्ज करके छिड़को, Baba का पांच बार आह्वान करो और अपने घर में बैठकर पांच सात बार ये अभ्यास करो, मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ, मेरे अंग अंग से शक्तियों की किरणें फैल रही। एक दो मिनट बस, इससे कोई बैड एनर्जी होगी वो नष्ट हो जाएगी।
जी।
भ्राता जी, एक प्रश्न इसी से जुड़ा हुआ है कि, अ, ये जो, अ, आजकल, अ, जो जादू टोने वाली बात होती है, कई ब्राह्मण इसे इस रूप में लेते हैं कि ये तो ब्राह्मणों पर, भगवान के बच्चों पर इसका कोई असर होना नहीं चाहिए क्योंकि हम तो मास्टर सर्वशक्तिवान हैं, Baba की छत्र छाया में हैं। तो क्या हमें कहीं बाहर लोगों के पास इसके समाधान के लिए जाना चाहिए या कुछ ऐसी बाहरी टोटके करने चाहिए?
देखिए, हम ये सत्य है कि Baba के बच्चों पे नहीं होना चाहिए, लोग ये मानते हैं, पर ये भी सत्य है कि हो रहा है बहुत जगह, क्योंकि हर एक व्यक्ति की स्थिति इतनी पावरफुल सदा नहीं रहती।
जी।
मास्टर ऑलमाइटी तो हैं पर उस स्वरूप में तो नहीं रहते ना सदा ही।
हम्म, हम्म।
Baba छत्र छाया है लेकिन उसकी स्मृति में तो नहीं रहते ना। किसमें इम्प्योरिटी रहती है, किसकी पाप कर्म आगे आ जाते हैं, तो आत्मा की जो मनोस्थिति है वो थोड़ी कमजोर पड़ जाती है, तो इसका असर होता है।
हम्म, हम्म।
इसलिए अगर हम अपनी स्थिति को शक्तिशाली बना कर रखेंगे और भयभीत नहीं होंगे, डरेंगे बिल्कुल नहीं इन चीज़ों, क्योंकि इन चीज़ों में ज़्यादा दम नहीं होता।
हम्म, हम्म।
अगर हम बहुत अच्छी पावरफुल स्थिति में रहें तो ये चीज़ें सहज ही समाप्त हो जाती हैं। बहुतों ने हरा दिया लोगों को, उनकी देरानी रोज कराती थी, अब ये परेशान हो गई, कुछ ऐसी अच्छी विधि करी कि देरानी परेशान हो गई, हार गए।
हम्म, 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 हम्म।
तो इसलिए हम अपनी शक्तिशाली स्थिति को बना के रखेंगे तो विजय होगी,
जी, जी, जी। बिल्कुल, वो जैसे रामायण महाभारत में दिखाते थे किसी ने कुछ किया तो तीर वापस ही चला गया, तो ऐसा कुछ पावरफुल ओरा हम बनाकर रख सकते हैं।
वह उन पे जाएगा। ये बहुत जगह कहा जाता, आज एक मेरे पास व्हाट्सएप पे भी आया, श्री कृष्ण के द्वारा कहलवा रहे हैं कि लोग सोचते हैं तंत्र मंत्र सबसे बड़ी शक्ति है, जिसको चाहे मार दो, जिसके काम चाहे चौपट करा दो, ऐसा कुछ नहीं है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म।
अगर ऐसा होता तो लोग पाकिस्तान वालों को ना मार देते जो दुश्मनी करते हैं, कोई बुरा काम कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होता।
जी।
तो ये अपनी शक्तियों को पहचानेंगे और इन चीज़ों से डरेंगे नहीं।
बिल्कुल, मतलब सकारात्मकता में, पॉजिटिविटी में सबसे ज़्यादा दम है और हमारे साथ तो भगवान हैं।
बिल्कुल,
अ, अगला प्रश्न है व्रता जी, ये कहती हैं कि जब से मैं ज्ञान में आई हूँ तब से शरीर के हिसाब किताब बहुत ज़्यादा मेरे बढ़ गए हैं और मेरा डर भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इवन जब मैं Madhuban आती हूँ तो अमृत वेले Diamond Hall तक भी अकेले नहीं जा पाती, इतना मुझे अकेले से डर लगता है।
ये डर ही आपकी बीमारियों को जन्म देने वाला है। इसलिए डर निकालने के लिए सवेरे उठकर 21 बार लिखेंगे या याद करेंगे सच्चे दिल से, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, निर्भय हूँ। पानी चार्ज करके पिए, ध्यान से सुन लें, दो संकल्प करेंगे। पानी को दृष्टि देकर मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, निरोग हूँ।
मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, निरोग हूँ। सात बार ये संकल्प करके पानी पिएंगे, कई बार, शायद दिन में कई बार, और सोने से पहले भी सात बार यही संकल्प करके सोएंगे, मैं निरोग हूँ, बस। लेकिन आप खुश बहुत रहो। ये डर जो है ये सबसे बुरी चीज़ है, ये मनुष्य को बहुत बीमार करता है। याद रखेंगे, जिसको डर और चिंताएं बहुत हैं, आपको चिंताएं बहुत होंगी, उनके शरीर के मुख्य अंगों में ब्लड नहीं पहुंचेगा, ब्रेन में भी बहुत कम जाएगा। ये बीमारियों की जड़ है।
हम्म, हम्म।
इसलिए जो खुश रहते हैं उनके हर अंग पोषित रहते हैं, वो हेल्दी रहते हैं।
जी जी जी। मेरी लाख कोशिशों के बाद भी मैं कोई पुरुषार्थ नहीं कर पा रही हूँ, जबकि घर वालों की तरफ से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कृपया कुछ उपाय बताएं।
वाह, चमत्कारिक प्रश्न है तो।
<laughs> कई बार होता है भ्राता जी कि बहुत कोशिश करने के बाद भी ना योग लगता है और ना ही आगे बढ़ रहे हैं।
कई लोगों को तो प्रॉब्लम है इसलिए छोड़ दिया है।
<laughs>
कई लोगों के साथ ये हो रहा है, जितनी बाधाएं और चैलेंजेस सामने आते हैं वो उतने ही पावरफुल बन जाते हैं और जल्दी उठ के योग लगाते हैं। इसलिए आपसे जितना हो ठीक है, लेकिन अगर आप अपने अंदर उमंग भर लें कि मुझे चार घंटे योग रोज करना है, यहाँ से शुरू करो, थोड़ा बैठकर थोड़ा क्रम में, तो आपके अंदर काफ़ी जागृति आ जाएगी। सब चीज़ें सो गई हैं। थोड़े प्राणायाम कर लो, थोड़ी एक्सरसाइज कर लो, थोड़ा एकांत में घूम लो, कभी जगाना है इनको अपनी सारी चीज़ों को, वो सो गई हैं।
हम्म। जी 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 जी। अ, भ्राता जी, अगला प्रश्न, और कईयों के ऐसे प्रश्न थे भोजन से जुड़े हुए। जैसे ये कह रही हैं कि घर वाले सहयोग तो देते हैं, वो नॉनवेज खाते हैं जब बाहर जाते हैं, और मुझे कहते हैं कि आप जैन फूड खा, खा लो, तो वो मैं खा लेती हूँ, क्या ये मैं खा सकती हूँ? और कईयों का ये भी था कि हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो वहाँ पे भोजन सब मिल के बनाते हैं, तो क्या वहाँ वो भोजन भी खाया जा सकता है?
नहीं, वो भोजन बिल्कुल नहीं खाया जाए। मैं तो सीधा कहता हूँ, नॉन वेज खाना बहुत बड़ा पाप है। जिन जानवरों को आप खा रहे हैं, हो सकता है वो आखिर में आपको खाने आ जाएं। इसलिए आप पवित्र भोजन खाएंगे, जितना अपने सिद्धांतों पर आप दृढ़ रहेंगे उतनी आप में शक्ति आएगी।
अ, भ्राता जी 8 साल से ज्ञान में हैं, कहती हैं पुरुषार्थ कर रही हूँ लेकिन बदलाव उतना नहीं आया है जितना होना चाहिए, विघ्न भी बहुत आते रहते हैं। अ, क्या ये प्रश्न भ्राता जी से आप पूछ सकते हैं? इन्होंने पर्सनली हमारे पास भेजा था।
व्यर्थ ज्यादा होगा जीवन में, छोटे मोटे सूक्ष्म पाप भी होते होंगे। मुझे पता नहीं कौन है, ना मैं देख सकता हूँ चेहरा, लेकिन जिनके सूक्ष्म पाप बहुत होते हैं, और जो व्यर्थ में जाते रहते हैं, पुरुषार्थ करने पर उनकी शक्तियाँ जैसे बह जाती हैं, जैसे घड़े में छोटा सा छेद हो, पानी भरते रहें, कहीं पता नहीं कहाँ जा रहा है।
जी।
तो ये लीकेज बाबा कहते हैं बंद करो, अपने को चेक करो, पुण्य कर्मों को बढ़ाओ। ऐसा तो नहीं आपके बोल से दूसरों को कष्ट पहुंच रहा है, आप संपत्ति आदि के लोभ लालच में ज़्यादा रहती हैं, या आपकी इच्छाएं कामनाएं बहुत हैं, या आप सवेरे भी नहीं उठती, व्यर्थ बहुत है। चेक करेंगे, चेंज करेंगे तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा।
जी। अब मैं 67 इयर्स की हूँ, कोलकाता में पली बढ़ी हूँ। बचपन में फ्रेंड्स मुझे डरावनी कहानियाँ सुनाया करते थे और आज भी मन में वही डर बना हुआ है, खास करके जब मैं अकेले में Meditation करती हूँ तो। पूछने में भी मुझे लज्जा आ रही है क्योंकि मैं 67 इयर्स की हो गई हूँ, लेकिन ये डर अभी भी मेरे अंदर है।
वो बचपन का ही समा गया है। ये गलती हो गई कि आपने डरावनी कहानियाँ बहुत सुन ली, इसलिए कोई माताएं अपने बच्चों को डरावनी कहानी न सुनाएंगी, बहादुरी की कहानी सुनाएंगी, वीरों की कहानी सुनाएंगी, सफलताओं की कहानी सुनाएंगी, जो बार बार असफल होने पर भी हिम्मत नहीं हारते उनकी कहानी सुनाएंगी। अब आपके लिए पहला अभ्यास है, मैं आत्मा अकाल मूर्त हूँ। ये बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे आप। बाबा मेरे साथ है, सर्वशक्तिवान साथ है। दिन में धुन लगा दो इसको याद करने की, और सवेरे उठकर सात बार याद करना, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, निर्भय हूँ, तो भय समाप्त हो जाएगा।
जी। भ्राता जी ये पूछते हैं कि एक क्वेश्चन है मेरा कि एक इंसान है जो हमेशा हमसे सही तरह से बात न करे, हमारी खुशियाँ ना देख सके, वो बस ये चाहता रहे कि हमारा बस बुरा हो। तो बताइए कि ऐसे इंसान के लिए हम अच्छे भाव, अच्छे संकल्प कैसे रख सकते हैं, कैसे साक्षी होकर के ये देख सकते हैं?
पहले तो आप इस डर को निकाल दो कि वो ये चाहता रहेगा आपका बुरा हो तो आपका बुरा हो ही जाएगा। वो कोई ऐसा पावरफुल योगी नहीं है कि उसको संकल्पों की सिद्धि प्राप्त है कि वो कहेगा ये मर जाएं। माताएं परेशान हो जाती हैं सुन के भी, लड़ाई शुरू कर देती हैं, क्यों कहा, अरे भाई उसके कहने से तुम मर जाओगे क्या।
हम्म,
इन विचारों को छोड़ दें, अपने विचारों को महान बनाएं। मैं बहुत भाग्यवान हूँ, मुझे तो भगवान मिल गया, तुमको जो कहना है कहते रहो। मेरा संसार में कोई अहित नहीं कर सकता, जिसके भाग्य के द्वार भगवान खोल रहा है, मनुष्य क्या बंद करेंगे। करके देख लो, नहीं होगा, चैलेंज कर दो, तो अच्छे उमंग उत्साह में रहेंगे, नो इफेक्ट।
हम्म। जी जी जी। खुद पे इफेक्ट नहीं होता भ्राता जी कई बार, लेकिन उनके लिए शुभ भावना भी नहीं निकलती।
अशुभ भावना की बात पीछे छोड़ करेंगे, लेकिन पहले <laughs> उससे अनइफेक्टेड रहें।
जी, जी, जी। भ्राता जी अगला प्रश्न है, ये कहते हैं कि वर्तमान समय को देखते हुए क्या अपने व्यापार को हमें विस्तार देना चाहिए या फिर अपने आप को तपस्या में लगा देना चाहिए?
व्यवहार को समेट लेना चाहिए, लेकिन कर्म और तपस्या दोनों का बैलेंस भी रखना चाहिए। ऐसे नहीं तपस्या इतनी ज़्यादा कर लो कि बच्चों का भी ध्यान न दे पाओ, तपस्या में इतने लग जाओ कि काम धंधे नौकर सब खत्म कर दें। दोनों चीज़ों के बैलेंस की ज़रूरत है।
जी। अमृत वेले पे कईयों का प्रश्न है भ्राता जी। एक प्रश्न ये है कि अमृत वेले सुस्ती रहती है, सिर में भारीपन रहता है, और एक का प्रश्न है कि अमृत वेला बहुत उठना चाहती हूँ लेकिन रात को कुछ मानसिक बीमारी की, अ, तकलीफ़ है तो मेडिसिन भी लेती हूँ, तो शायद उसका असर रहता है जो नहीं उठ पाती, या शायद कोई कर्म भोग है, तो अमृत वेले उठने की बहुत इच्छा है, कैसे इसे ठीक किया जाए?
नहीं देखिए, अगर डिप्रेशन ही है, नींद नहीं आती, गोली खानी पड़ती है, तो कुछ समय के लिए भूलना पड़ेगा कि हम सवेरे उठेंगे। जब आप उठे तब से ही अच्छे योग का आनंद लें। फिर निगेटिव होना ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन दो काम आप कर लें, सवेरे उठते ही मैं मास्टर सर शक्तिवान हूँ ये लिखें 108 बार, सोने से पहले मैं एक महान आत्मा हूँ ये लिखें। आपकी नींद अच्छी होगी तो अमृत वेला अच्छा होगा। नींद, भोजन, ये सब बैलेंस में होना चाहिए। सारा दिन भी अच्छे अभ्यास करना चाहिए। बाकी मैंने बता दिया है, मैं बार-बार नहीं कहना चाहता।
जी, जी।
यूट्यूब पर क्लासेज हैं, सुन लो।
बिल्कुल। भ्राता जी ये कहते हैं कि क्या, अ, माताओं के लिए भी अष्टरत्न में या 108 की माला में मार्जिन है, या केवल ये समर्पित जो आत्माएं हैं, टीचर्स बहनें हैं, उनके लिए ही फिक्स है?
देखिए, आठ की माला की तो बात छोड़ दो, उसमें माताएं भी हैं ज़रूर, लेकिन आपका नंबर आएगा नहीं ये मुझे पता नहीं, क्योंकि वो बहुत ऊंची मंजिल है। उसके लिए पहले तो नष्टो मोह स्थिति चाहिए, संपूर्ण आत्माभिमानी, चारों सब्जेक्ट में फुल मार्क्स, बहुत सारी शर्तें हैं, संपूर्ण प्योरिटी। अब वो कौन माताएं कितना कर सकती हैं, लेकिन विजय माला में आने के चांस हैं। आप अपने को भी समर्पित भाव में ले आओ। गृहस्थ में रहने वाले भी समर्पित भाव जैसा जीवन जी सकते हैं, और जो समर्पित भाव हैं यदि उनमें मैं और मेरा बहुत है तो वे भी समर्पणता के लिस्ट से बाहर माने जाएंगे। इसलिए निरंकारी बनना, आठ घंटे का योग करना, संपूर्ण निर्विकारी बनना, चारों सब्जेक्ट को लेकर बहुत अच्छी स्थिति बनाना, सबके लिए मन शुभ भावनाओं से भरपूर कर देना, जो निगेटिविटी है, जो गंदगी है मन की, उस पर विजय पा लेना, तो विजय माला में आ सकते हैं।
हम्म। बहुत सुंदर। भ्राता जी एक प्रश्न और भी था, इससे जुड़ा हुआ है कि मन बहुत सारे व्यर्थ बातों से घिरा ही रहता है और कई लोग हमें व्यर्थ बातें सुनाते भी रहते हैं। आजकल का माहौल भी ऐसा है कि घर में टेलीविज़न आदि भी चल रहा है तो ना चाहते हुए भी उसके भी, उसका भी असर हमारे ऊपर आ जाता है। तो ये जो व्यर्थ है वो हमारी समर्थ स्थिति नहीं बनने देता। कैसे इससे अपनी स्थिति को ऊपर रखें?
नहीं, कारण तो माता जी को पता चल ही गया, सुनाते भी बहुत हैं और इनको सुनना भी पड़ता है।
हम्म, हम्म।
अब या तो भगवान को सुन लो या मनुष्य को सुन लो, एक ही बात होगी। भगवान का भी असर पावरफुल होगा तो कभी कभी मनुष्यों का पावरफुल होता है। कान तो बंद करने पड़ेंगे। अब माताओं की कॉन्फ्रेंसेज ज़्यादा चलती हैं आजकल घरों में, तो जरा इधर उधर के समाचार ज़्यादा सुनते हैं, उसको थोड़ा स्टॉप करना पड़ेगा।
हम्म।
स्वमान का अभ्यास बढ़ाएंगे, व्यर्थ में रुचि नहीं होगी तो सुनाने वाले भी थोड़े ढीले हो जाएंगे। ये सूक्ष्म साइकोलॉजी है।
हम्म।
बहुत अच्छे स्वमान का अभ्यास करो। अपने वाइब्रेशंस को इतना अच्छा भी बनाया जा सकता है कि कोई आपके पास व्यर्थ सुनाने आए ही नहीं, तो आप बच जाएंगे।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी। एक अंतिम प्रश्न भ्राता जी, उसके बाद मैं कुछ और प्रश्न आपसे करूंगा माताओं से जुड़े हुए। ये कहते हैं कि, अ, पवित्रता से जुड़ा हुआ प्रश्न है कि हमारा योग बहुत अच्छा है, हम सब धारणाओं का पालन करते हैं, खान-पान भी हमारा बहुत शुद्ध है, अमृत वेले से रात तक का हमारा चार्ट भी बहुत अच्छा है, लेकिन, अ, पवित्रता में जो हमारे सहयोगी हैं, अ, मतलब उनके युगल हैं, उनसे मदद नहीं मिल पाती, तो बीच-बीच में ये धारणा टूट जाती है। तो क्या हमारा जमा होगा या फिर हमारा ना का खाता हो रहा है?
मैं इसका उत्तर नहीं देना चाहता, नहीं तो माताएं नाराज हो जाती हैं। पीछे तो मैं छोटी सी बात कही थी कि माताओं को ज़रा परेशानी होगी आगे चल के, तो भी कुछ माताएं कहने लगी ऐसा क्यों बोल दिया। भाई भगवान की मुरलियों में इसका उत्तर आता है, वहीं से ढूंढ लेना कि क्या बार बार गिरने से खाता कट जाता है या जमा होता है। लेकिन पति से मोह छोड़ो और अपने में दृढ़ता लाओ, तो आप इस सब्जेक्ट में विजयी हो जाएंगे।
जी भ्राता जी, क्या विशेष और प्रेरणा देना चाहेंगे सभी माताओं को, क्योंकि जैसे हमने शुरुआत की थी, बाबा की विशेष नज़र है, मम्मा भी विशेष आदर्श बनी है इन सब के लिए, तो क्या वर्तमान समय में खास प्रेरणा देना चाहेंगे?
मैं तो देखो ये कहूँगा कि अब बहाने का समय नहीं है। कारण तो सबके पास होते हैं। पति पत्नी का नाता भी थोड़ा भावुकता से भरा होता है, लेकिन दृढ़ता से आत्मिक दृष्टि से, योग की शक्ति से हम सबको अपना बना सकते हैं। अब इन्होंने कहा मेरी पवित्र, मेरी धारणाएं सब अच्छी हैं, योग अच्छा, सब अच्छा। अगर सब अच्छा होता तो अब तक ये भी अच्छा हो जाता, कहीं ना कहीं गड़बड़ तो अवश्य है। इसलिए योग पर बहुत ध्यान देना है सबको। अमृत वेले आप अपने घरों में ऐसा माहौल पैदा करो, ऐसे वाइब्रेशंस फैलाओ, तो आपके ये घरों की बहुत सारी चीज़ें ठीक होने लगी। ये जो ब्लैक मैजिक का इफेक्ट है ये भी ठीक होने लगेगा। सवेरे उठकर सुंदर विचार करो। मैं कहता हूँ योग नहीं करो आप, पहले सुंदर विचारों से अपने मन को चार्ज करो, उससे आपके घर में वाइब्रेशंस फैलेंगे। कई लोगों को ये समझ में नहीं आता, वो कहते संकल्प क्यों करे, ये योग थोड़ा ही है। योग नहीं है, पर योग की पक्की नींव अवश्य है सुंदर संकल्प। श्रेष्ठ संकल्प हमारे जीवन की पर्सनैलिटी अवश्य है। हमारे श्रेष्ठ संकल्पों का खजाना हमारे महान भाग्य का निर्माण करता है। ये भगवान के Mahavakya हैं, आपको जान लेना चाहिए। इसलिए सवेरे उठकर संकल्प करना, सभी माताएं सुन ले ध्यान से, और कल से ये संकल्प करना, संकल्प करके ही सोना, मेरा ये घर मेरा मंदिर है, मैं इस घर की इष्ट देवी हूँ, ये घर Baba का यज्ञ है, अब ये Baba इसको संभालता है, मैं इसकी सेवाधारी हूँ, मैं इसमें निमित्त हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली आत्मा हूँ, मास्टर ज्ञान सूर्य, मास्टर सर्वशक्तिवान पवित्रता की देवी हूँ। कई कई बार ये संकल्प कर दो, मेरे जैसा भाग्यवान कोई नहीं, मेरे परिवार में बहुत प्यार है, मेरे परिवार की सब आत्माएं बहुत अच्छी, पुण्य आत्मा, महान आत्मा है, भगवान के बच्चे हैं। ये संकल्प कई कई बार करो, दस मिनट लगाओ आप इसमें, छोड़ दो योग दस मिनट के लिए, देखना उसके बाद योग का आपको आनंद कैसा होगा। अगला दस मिनट का योग आपको लगेगा कि ये दस मिनट नहीं है तो दस घंटे के बराबर हो गया है। सवेरे उठकर ये सब करो तो आपकी वो जो बहुत सारी समस्याएं हैं कि योग नहीं लगता, नींद आती है, सुस्ती आती है, मन भटकता है, सोने को इच्छा होती है, वो सब तेजी से समाप्त हो जाएगा। एक ये अभ्यास सभी को करना है। भोजन बहुत बड़ी चीज है, आपके हाथ में एक बहुत बड़ी शक्ति है भोजन बनाना। आप चाहे तो अपने भोजन को औषधि बना दो, आप चाहो तो अपने भोजन को ऐसा प्यार के वाइब्रेशन से भर दो कि आपके घर में प्यार की गंगा बहने लगे। आप चाहो तो भोजन में ऐसे शांति की तरंगे भर दो कि किसी को गुस्सा आ ही ना सके आपके घर में।
आपको अपने घर में पांच बार योग में अवश्य बैठना है। मैं तो दस दस मिनट का करता हूँ, आज आपको पाँच पाँच मिनट कह रहा हूँ। पाँच मिनट में एक तो बाप दादा का आह्वान करो और फील करो बाबा आपके घर में खड़ा है, उसकी किरणें पूरे घर में फैल गई हैं। मैं भी मास्टर सर्वशक्तिवान मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ, इस घर की देवी हूँ, किरणें फैल रही हैं पूरे घर में। तो पाँच मिनट पाँच बार, तीन मिनट पाँच बार, इससे कम नहीं। आप अपने घर के वातावरण को चार्ज करें। अगर माता ये जरा सी मेहनत कर लें, अपने मुस्लिम बंधुओं से सीखो, जिनसे बहुत लोग घृणा भी करते हैं। मैं घृणा नहीं करता, हम उनको प्यार करते हैं, सम्मान देते हैं। मैं सोचता हूँ कई लोग मुस्लिम्स में कितने डिसिप्लिन में अपने पंचुअल हैं, स्ट्रिक्ट हैं, कि अगर स्टेशन पर भी हैं, अगर और कहीं भी हैं, नमाज का टाइम हो गया, पढ़नी है, तो क्या हम उनसे नहीं सीख सकते? क्या माताएं तीन तीन पाँच पाँच मिनट पांच बार का समय फिक्स नहीं कर सकती? कोई भी टाइम अपने अनुसार फिक्स करो, टाइम बदल भी जाए तो कोई समस्या नहीं। और आप अपने घर के माहौल को ऐसा चार्ज करो कि आपके घर के सभी लोग स्पिरिचुअल बन जाएं, आध्यात्मिक शक्तियों से, रूहानी शक्ति से भरपूर हो जाएं, भगवान का वास फील होने लगे आपके घर में, उसकी उपस्थिति फील होने लगे। फिर देखो आपका जीवन कैसा सुंदर होता है। आपको देखकर लोगों के तनाव दूर हो जाएंगे, आपको देखकर लोगों के चेहरों पर खुशी खिल उठेगी, आपको देखकर लोग जीवन जीने की कला सीख जाएंगे, हल्के हो जाएंगे आपको देखते ही। मैं चाहता हूँ और बाबा भी यही चाहता है, आप सब ऐसे सुंदर जीवन का निर्माण करें। मैं माताओं को शुक्रिया करना चाहता हूँ और मेरी उम्मीद रहती है, क्योंकि जो समस्याएं हैं वो बहुत छोटी हैं, आप बहुत पावरफुल हैं। भले ही हमने कुछ चीज़ों को स्ट्रिक्टली कहा है आपको, लेकिन आप इसको कुछ ज़्यादा न सोचना, आप जो चाहें कर सकती हैं। आप घर की मालिक हैं, आप सबको बदल सकती हैं, पवित्रता को भी सुदृढ़ कर सकती हैं और बाबा का नाम रोशन करेंगी। मुझे पूर्ण विश्वास है माताओं के द्वारा जैसे यज्ञ की स्थापना होती है, वैसे ही अब बाबा का नाम भी रोशन होगा। Thank you very much. Om Shanti.
सभी माताओं की ओर से भ्राता जी, और साथ साथ जो भी जुड़े हुए हैं, भाई भी जुड़े हुए हैं और सभी सुन भी रहे हैं, तो सबकी ओर से आपको दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। यद्यपि प्रश्न माताओं के थे, लेकिन मुझे लगता है पुरुषार्थ से संबंधित प्रश्न तो सभी के हित में है, कार्य में, और सबको आपने जैसे ऊर्जा से भरपूर कर दिया है कि कैसे अपने जीवन में श्रेष्ठ पुरुषार्थ को शामिल करें।
सबके सबके।
हम शक्तिशाली हैं, परिस्थितियां और बातें तो बहुत छोटी हैं। जो बातें आपने कही, दिल से आपका बहुत बहुत सभी माताओं की तरफ से विशेष करके शुक्रिया। प्यारे भ्राता जी ने हम सबको तो श्रेष्ठ मार्ग दिखाया, प्यारे बाबा हमें सदैव ही श्रेष्ठ पथ पर चलने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। और एक सुंदर सी बात किसी ने कही है, मुझे बहुत प्यारी लगती है कि हज़ारों फूल चाहिए एक माला बनाने के लिए, हज़ारों दीप चाहिए आरती की थाल सजाने के लिए, हज़ारों बूंद चाहिए समंदर बनाने के लिए, लेकिन सिर्फ एक माँ ही काफ़ी है घर संसार को स्वर्ग बनाने के लिए। और उदाहरण के तौर पे हमारी मम्मा हैं, आप सब भी ऐसी ही शक्तिशाली माताएं हैं जिनकी गायन पूजन आज तक सारा संसार कर रहा है और बाबा भी जिन्हें नमन करते हैं। हम सचमुच अपने इन शक्तियों को पहचानें, जागृत करें तो ये बातें तो बहुत छोटी-छोटी हैं, संसार की बहुत विशा-, विशाल और विस्तृत सेवा हम सभी को मिल कर के करनी है। तो आएं अपने आप को ऐसा योग्य और शक्तिशाली बनाएं। चलें प्यारे बाबा की याद से आज के इस सत्र को हम संपन्न करेंगे, जो बाबा हम सबको इतना योग्य और महान बना रहे हैं। ओम शांति।